Hello guys, welcome to my YouTube channel Praveen Mahanande vlogs. आज मैं आप लोगों को Scorpio Classic के बारे में बताऊंगा, उसका जितना इंटीरियर एक्सटीरियर डिजाइनिंग, नया लुक, फीचर्स सब चीज़ बताऊंगा, दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.
नई mahindra scorpio Classic पुरानी पीढ़ी की स्कॉर्पियो का फेसलिफ्ट वर्जन है। इसे हाल ही में लॉन्च की गई स्कॉर्पियो एन एसयूवी के साथ बेचा जाएगा। नई 2022 Scorpio Classic एसयूवी को सिर्फ दो वेरिएंट एस और एस एलेवन में बेचा जाएगा। इसका शोरूम कीमत है एस का चौदह इकतीस दो सौ बारह और एस एलेवन का अठारह चौंतीस दो सौ बारह। इसका मैकेनिकल रूप से इंजन अब एल्यूमिनियम से बना है। इससे वजन कम करने में मदद मिलती है, जिससे नया इंजन पिछले वाले की तुलना में 55 किलोग्राम हल्का है। वाहन निर्माता ने महिंद्रा Scorpio Classic एसयूवी में 2.2 लीटर जेन 2 एम हॉक डीजल इंजन पेश किया है। यह इंजन अधिकतम 132 पीएस का पावर और 300 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। महिंद्रा का कहना है कि नया इंजन पुराने वाले की तुलना में 50% से ज़्यादा हल्का है और 14% बेहतर माइलेज दे सकता है। सस्पेंशन सेटअप को भी थोड़ा अपग्रेड किया गया है। महिंद्रा ने M T V C L dampers को चारों स्ट्रस्ट में जोड़ा है। इससे एसयूवी की बॉडी को कंट्रोल करने में मदद मिलनी चाहिए। इसके साथ ही सस्पेंशन की रिट्यून किया गया है। निर्माता ने स्टीयरिंग सिस्टम पर भी काम किया है ताकि इसे हैंडल करना और आसान हो सके। पुराने स्कॉर्पियो मॉडल में बेसिक लुक में कोई बदलाव नहीं किया गया है। हालांकि Scorpio Classic में क्रोम स्लेट्स के साथ एक नया डिजाइन किया गया ग्रिल और सेंटर में नया महिंद्रा लोगो मिलता है। एसयूवी के बम्पर और बोनट को पहले से ज़्यादा बोल्ड और आकर्षक बनाया गया है। ग्रिल के किनारे नए डीआरएल मिलते हैं। पीछे की तरफ एसयूवी में signature Scorpio tower LED tail lamps दिए गए हैं। साथ ही एसयूवी में रीडिजाइन किए गए 17 inch diamond cut alloy wheel मिलते हैं। केबिन की बात करें तो नई Scorpio Classic में केबिन के अंदर ड्यूअल टोन थीम है। इसमें 9.0 इंच का नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो एंड्रॉयड पर चलता है। यह स्क्रीन मिररिंग को भी सपोर्ट करता है। इसके अलावा अन्य प्रीमियम फीचर्स भी है। डैशबोर्ड में अब वुडन इंसर्ट है और केबिन को ब्लैक और बेज रंग के कॉम्बिनेशन में पेश किया गया है। स्टीयरिंग व्हील को लेबर फिनिश और पियानो ब्लैक इंसर्ट मिलता है। सीटें भी नई हैं और फैब्रिक की बनी हुई है, लेकिन नए पैटर्न के साथ पेश की गई है। नई महिंद्रा 2022 Scorpio Classic को 5 इंटीरियर कलर ऑप्शन में पेश कर। इसमें red rage, Napoli black, desert silver, pearl white और गैलेक्सी ग्रे जैसे रंग शामिल है। और दोस्तों ये देख सकते हैं अभी स्कॉर्पियो एन की लुक जो खड़ी हुई है अपने पास, और ये बीच का है, फ्रंट साइड का है, ये आकर्षक लुक में है। गियर लीवर, स्टेयरिंग और सामने का पूरा, और इसमें सीट कवर भी अच्छी लगी हुई है, फोल्डेबल सीट कवर है और बहुत ही सुंदर है, दिखने में भी सुंदर है, चलने में भी सुंदर है। बाहर से भी लुक इतना अच्छा है, बढ़िया खासा। म्यूजिक सिस्टम भी बहुत अच्छा लगा हुआ है इसमें। और दोस्तों इसके पीछे तरफ भी बहुत फोल्डेबल सीट है, पीछे भी सीट है जिसमें बैठने में आसानी होता है। सेकंड सीट को फोल्ड करके पीछे बैठ सकते हैं। और ये रहा बीच का डिजाइन, यहाँ फ्यूल टैंक है और ये लॉन्च की गई कुछ सीन का दृश्य है। ये स्कॉर्पियो एन का लुक है जो शोरूम में खड़ी हुई गाड़ी। ये फ्रंट साइड से है, फ्रंट साइड जो बोनट दिखा चुका हूँ पहले आपको, उसका लुक है। फ्रंट साइड से भी बेहतरीन है। इसका टायर साइज और टायर में जो एलॉय व्हील लगा है शानदार है दिखने में, चलने में। वंडर ईयर का टायर है। और इसका इंटीरियर दिखाता हूँ आपको, अंदर का सामने का। ये देखिए दोस्तों, सामने जो स्टीयरिंग में लगा हुआ है बटन, इसका पावरफुल है, हैंडल सब हाथ से ही कंट्रोल कर सकते हैं। ये डोर ओपनर जब ओपन हुआ तो डोर का सिंबल दिखाई दे रहा है ओपन हुआ है करके। अब बीच में जो सीट लगा हुआ है फोल्डेबल के लिए, और ये रहा अपना ब्रेक, और ये रहा लेफ्ट साइड राइट साइड का अपना पावर बटन जो यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं पूरा विंडो को। राइट साइड से ही सभी कंट्रोल बटन दिए हुए हैं। और ये रहा अपना नया स्कॉर्पियो का लुक जो आप देख सकते हैं, ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, अपना चॉइस पूरा कर सकते हैं। ये रहा पीछे का जो टायर है, एलॉय व्हील कितना शानदार दिख रहा है।
ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।